हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका ट्रेडिंग दिल से में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। जैसे कि हमने यहाँ पर आपसे वादा किया था कि हम यहाँ पर अपने इस चैनल पे एक तो शॉर्ट वीडियो लेके आएंगे जहाँ पर हम टिप्स और सजेशन देते हुए नजर आएंगे, एज वेल एज हम यहाँ पर BREAKOUT और BREAKDOWN STOCKS की भी डेली यहाँ पर एक लिस्ट लेके आया करेंगे जहाँ पर हम डेली स्टॉक्स के बारे में बताया करेंगे और किस लेवल से यहाँ पर BREAKOUT होगा, कहाँ से BREAKDOWN होगा, उस सारी चीज़ों को हम यहाँ पर बताते हुए नजर आएंगे। तो इस वीडियो में भी हम उन्हीं कुछ स्टॉक से रिलेटेड बातें करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। बट किस तरीके से यहाँ पर BREAKOUT को पहचाना जाता है एज वेल एज किस तरीके से ट्रेडिंग की जाती है, मेरा दूसरा चैनल है INVESTFOREVER, उसे जरूर जाके एक बार देख लीजिएगा। वहां पर एक प्लेलिस्ट बना, बना रहे हैं हम धीरे धीरे करके, तीन वीडियो ऑलरेडी यहाँ पर अपलोड हो चुकी है जो आपकी बहुत मदद करेगी कि किस तरीके से INTRADAY, किस तरीके से फ्यूचर, किस तरीके से ऑप्शन, मतलब किसी भी सेगमेंट में on the basis of chart आप यहाँ पर देख के, सीख के और अच्छा खासे तरीके से यहाँ पर आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। INTRADAY करिए, फिर लॉन्ग टर्म करिए, स्विंग करिए, जो करना है फिर आप कर सकते हैं। तो इसलिए आप उस चैनल को फॉलो कर लीजिएगा और हम आगे बढ़ते हैं, जानते हैं उन BREAKOUT STOCK से रिलेटेड या BREAKDOWN STOCK से रिलेटेड। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े रिक्वेस्ट करूंगा आप हमारे चैनल INVESTFOREVER को तो सब्सक्राइब करिए ही करिए, इसके अलावा आप ट्रेडिंग दिल से को भी सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और इस चैनल को भी उस चैनल की तरह ग्रो कराइए। सो थैंक you.
कुछ स्टॉक्स जो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ उनका नाम लिख लीजिएगा। मॉर्निंग में यहाँ पर जब वो स्टॉक्स को डेली देखिएगा, ओके, यहाँ पर सारे का सबका चार्ट उठ-, उठा लीजिएगा, सबका चार्ट पाँच मिनट और पंद्रह मिनट की कैंडल पे देखिएगा तो आपको सब कुछ यहाँ पर पता चलता हुआ नजर आएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, जानते हैं, बट उससे पहले यहाँ पर ट्रेडिंग दिल से इसे यहाँ पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और INVESTFOREVER यहाँ पर इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले स्टॉक जिसकी हम बात करने वाले हैं उसका नाम क्या है, उसका नाम है सिंजिन। सिंजिन से रिलेटेड यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सिंजिन इंटरनेशनल। तो यहाँ पर देखिएगा, देखिएगा आप, तो यहाँ पर चार्ट में BREAKOUT होता हुआ नजर आ रहा है। तो BREAKOUT के लिए कल मैंने एक पूरी लिस्ट बनाई थी, हमारे इस चैनल पे जाके देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में, तो आपको पता चल जाएगी किस तरीके से आपको यहाँ पर लेवल निकालने हैं। तो आप यहाँ पर, अ, सीक्रेट ट्रेंड लाइन, ओके, या हॉरिजॉन्टल लाइन से आप पता करेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर BREAKOUT होता हुआ नजर आ रहा है। तो BREAKOUT कैसे हो रहा है, तो यहाँ पर देखिए ये लाइन है, ओके, तो यहाँ पर ट्रिपल, अ, ट्रिपल टॉप या कह सकते हैं यहाँ पर, अ, ट्रिपल टॉप का BREAKOUT हो रहा है, एक टॉप, दूसरा टॉप, तीसरा टॉप, ओके। और यहाँ पर अगर कल इसने कंफर्मेशन के साथ, कंफर्मेशन क्या, जो कैंडल मैंने आपको बताई है वो कैंडल के साथ अगर यहाँ पर BREAKOUT होता है, अ, किसी बुलिश कैंडल के साथ, हैमर के साथ, तो याद रखिए आपको अच्छा खासा पैसा यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। और कौन सी कैंडल पे देखना है, आपको देखना है पांच मिनट की कैंडल पे। देखिए यहाँ पर देख रहा है लेवल हमने निकाला किससे, जो मैंने अभी बताया था डे बेसिस पे। आप एक वीडियो अपलोड हो चुकी है उसे देख लीजिएगा किस तरीके से हम यहाँ पर INTRADAY करते हैं।
ओके, किस कैंडल पे करते हैं, तो यहाँ पर पाँच मिनट की कैंडल ओपन कर लिया है, बट लेवल कौन सा लिया है, डे बेसिस पे। तो यहाँ पर आप देखिएगा अगर यहाँ पर हैमर ऑलरेडी बन रहा है, हैमर के ऊपर निकलता है तो याद रखिए एक तेजी होती हुई नजर आएगी। अब देखिए डे बेसिस पे हमने निकाला था और एज वेल एज यहाँ पर देखेंगे आपको दिख रहा होगा ये BREAKOUT तो कल हमने आपको बताया था, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर कोई BREAKOUT ही नहीं हुआ, यही दिखाई दे रहा है। तो इसलिए कैंडल स्टिक CHART पे रह के पांच मिनट की कैंडल डे बेसिस पे ये निकाल के आपको पता चल जाएगा ट्रिपल टॉप का BREAKOUT, चीजें ऊपर जाती हुई नजर आ सकती है सिंजिन। इसके अलावा हम बात करेंगे आईसी आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल। ओके, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में भी यहाँ पर BREAKOUT हो रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, तो देखिए यहाँ पर यहाँ से आपको पता नहीं चल रहा होगा कि BREAKOUT हो रहा है। कैंडल स्टिक्स पे जाएंगे तो आपको दिख, दिखाई देगा। देखिए यहाँ से हमने मिला के यहाँ पर मिला दिया है। ओके, यहाँ पर भी आ, किसी का आ, किसी बेसिस पे मतलब कोई बुलिश कैंडल आप बन रही होगी तो आप यहाँ पर INTRADAY लेंगे और INTRADAY के बेसिस पे अगर आप करेंगे ओके, तो यहाँ पर याद रखिए, या स्विंग भी करेंगे तो स्विंग बेसिस पे भी 567 तक यहाँ पर टारगेट जाएगा। और INTRADAY में याद रखिए डैम के बेसिस पे टारगेट निकालते हैं। डैम क्या होता है वो भी मैंने बता रखा है, अदरवाइज एक वीडियो और बनाऊंगा डैम के रिलेटेड, तब बता दूंगा। और यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देखिए ऊपर की लेवल यहाँ है, अगर यहाँ पर कुछ कैंडल नहीं बनी और तो नीचे गिरा तो फिर नीचे की लेवल यहाँ पर आते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो केयरफुली करना है, INTRADAY जब करते हैं तो STOPLOSS जरूर लगाते हैं। और STOPLOSS क्या लगेगा, जब कोई कैंडल फॉर्म हो जाएगी तो उसका जो लो बनेगा वही यहाँ पर STOPLOSS होगा। आईसीआईसीआई बैंक प्रूडेंशियल हो गया। अब दूसरे स्टॉक्स की बात करेंगे, दूसरे स्टॉक्स हमारा है गेल। ओके, गेल इंडिया आपके सामने है, यहाँ पर आप देख लीजिए। यहाँ पर भी क्या होता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पर देखिए एक दो तीन, अगर यहाँ पर चला जाता है, आज नहीं शायद कल की डेट में यहाँ पर फॉर्म होगा। ओके, और बनते के ऊपर निकलता है तो यहाँ पर ट्रिपल टॉप का यहाँ पर BREAKOUT होता हुआ नजर आ सकता है। तो इस चीज को भी आपको क्या करना है, इस चीज को अपने रेडार पे रख लीजिएगा। कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो आज नहीं तो शायद कल, कल नहीं तो परसों, बट यहाँ पर सारे के सारे स्टॉक्स BREAKOUT में जब, जब जाएंगे तो इन्हीं कैंडल्स, इन्हीं लाइन से, इन्हीं लाइन से ऊपर की तरफ जाते हुए दिखाई देंगे। और याद रखिए अगर गिरावट होती है यहाँ से सीधे गिरना शुरू हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको पता ही है रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस से गिरना शुरू हुआ। तो यहाँ पर ये जो कैंडल है ओके, यहाँ पर ये काम करेगी किस चीज का, ये काम करेगी आपका सपोर्ट का, और यहाँ से गिरा तो फिर आपको शॉर्ट भी करना है गेल। इसके अलावा हम बात कर रहे हैं अतुल लिमिटेड की। अतुल लिमिटेड ये आपके सामने है, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर भी क्या होता हुआ नजर आ रहा है आप देख सकते हैं। यहाँ पर भी ट्रिपल, यहाँ पर एक दो तीन ट्रिपल टॉप का BREAKOUT. अगर यहाँ से चीजें कल की डेट में कुछ ऐसी कैंडल बनती है INTRADAY बेसिस पे तो चीजें ऊपर जा सकती है। तो ऊपर जाके यहाँ पर आपको पता ही है कहाँ तक जा सकती है, और डैम के बेसिस पे टारगेट निकाल सकते हैं। और यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि यहाँ पर आपको डेढ़ सौ, यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये इजीली यहाँ पर मिल जाए। और अगर नीचे गिरता है तो नीचे सपोर्ट यहीं पर ही दिखाई देता है। तो यहाँ पर अतुल की तरफ ध्यान रखिएगा और स्विंग में भी याद रखिए, जब निकलेगा तो स्विंग में भी इसी के तरीके से टारगेट बनेंगे और ऊपर तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो स्विंग में भी इसी तरीके से टारगेट निकलने हैं। तो लिमिटेड की तरफ ध्यान दीजिए। इसके अलावा हम बात करेंगे कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो काफी महँगे महँगे नजर आते हैं। यहाँ पर INTRADAY का अगर करेंगे तो एक ही एक दो तीन चार स्टॉक्स में कर सकते हैं, ज्यादा नहीं। तो यहाँ पर भी देखेंगे, यहाँ पर जिस तरीके से यहाँ पर BREAKOUT हुआ है आज के दिन में, ओके, वो दिखा रहा है कि यहाँ पर यहाँ तक जा सकता है ये शेयर। तो यहाँ पर स्विंग के पर्पज से हम यहाँ पर देख सकते हैं। और एज वेल एज एक चीज हो, ये, ये जो लेवल है ना, ये भी मेन इंपॉर्टेंट लेवल है ये वाला, या फिर इससे थोड़ा सा नीचे ले लेंगे पैंतीस नौ, नौ सौ चौसठ के आसपास का। ये दो लेवल निकाले तो यहाँ तक चले जाएगा, अदरवाइज हो सकता है कि यहाँ पर टच करके नीचे आ सकता है। तो इस हिसाब से भी आपको यहाँ पर देखना है। और फिर अगर शॉर्ट करना है तो शॉर्ट यहाँ पर होगा, अगर इस कैंडल के नीचे जाता है तो यहाँ पर शॉर्ट कर, कर सकते हैं। हनीवेल को ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एक और स्टॉक्स जिसका नाम है भारत फोर्ज, आपके सामने है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर BREAKOUT होता हुआ दिखाई दे रहा है, बट यहाँ पर क्या कैंडल बन रही है ये देखिए, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस पर जब भी यहाँ पर शूटिंग स्टार बनेगा, सेल, अगर इसका लो तोड़ता है तो सेल करने की ये हिदायत मैं हमेशा देता हूँ, ओके। बट अगर नहीं तोड़ेगा तो यहाँ पर देखिए कुछ बनता हुआ ही नजर नहीं आया और इसके ऊपर चला जाता है तो यहाँ पर से BREAKOUT होगा और BREAKOUT इसे सबसे पहले 724 तक, फिर इसके बाद इस तक, इस तरीके से यहाँ पर लेके जाएगा। तो भारत फोर्ज की तरफ भी ध्यान देना है, बट अगर यहाँ से गिरता है और इसे तोड़ता है तो यहाँ पर शॉर्ट की सलाह रहेगी और फिर चीजें नीचे की तरफ आके अच्छा खासा पैसा आप शॉर्ट से भी कमा सकते हो। तो आपको लॉन्ग शॉर्ट दोनों यहाँ पर दे रहा हूँ। इसके अलावा इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, इसकी तरफ ध्यान देना है, ओके। बहत्तर रुपए वाले स्टॉक्स है, याद रखिए क्या बन रहा है ये देखिए, ये एक सपोर्ट है, सपोर्ट पे यहाँ पर बन रही है कैंडल, अगर इसका हाई तोड़ देता है तो याद रखिए तेजी होती नजर आएगी, बट आपको पांच मिनट और पंद्रह मिनट की कैंडल पे यूज करना है। ये मैं डे बेसिस पे वैसे एग्जांपल की तरह बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ, और अगर इसे यहाँ पर तोड़ देता है नीचे की तरफ, याद रखिए फिर आपको सेल करना है, और सेल जब करेंगे तो यहाँ पर टारगेट इजीली 67 तक आते हुए दिखाई देंगे और अच्छा खासा पैसा बनता हुआ दिखाई देगा। INTRADAY बेसिस पे नहीं बट स्विंग बेसिस पे मिल सकते हैं। और यहाँ पर देखिए अगर टूटा ऊपर की तरफ तो याद रखिए 79 तक ये शेयर जा सकता है। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन हो गया। इसके अलावा हम बात करेंगे एक और शेयर आईडीएफसी, आईडीएफसी लिमिटेड, इसे भी देखिए यहाँ पर इसने BREAKOUT दिया है। आज भी यहाँ पर एक हैमर बनता हुआ नजर आया है, इस हैमर के ऊपर जाता है तो चीजें ऊपर जा सकती है। ये चार्ट थोड़ा सा इंप्रेस करता हुआ नजर आ रहा है, तो शायद अगर ये यहाँ से गया टूट गया तो याद रखिए ये शायद 68 तक जा सकता है। और जिस तरीके से बैंकिंग के और फाइनेंस के स्टॉक चल रहे हैं तो ये शेयर अच्छा खासा यहाँ पर गेन दे सकता है। बाकी अगर ये सपोर्ट है ये तोड़ा तो फिर नीचे की लेवल आपके लिए तैयार है, इस चीज को भी याद रखिएगा आईडीएफसी। इसके अलावा हम बात करेंगे बाटा इंडिया की। देखिए इतने सारे स्टॉक्स आपको यहाँ पर दे दिया। ये देखिए यहाँ पर सपोर्ट का काम कर रहा है, उसके नीचे ऑलरेडी आ चुका है। और यहाँ पर देखेंगे सीक्रेट ट्रेंड लाइन, तो देखिए ऊपर कुछ बना ही नहीं है। बट अब क्या करना है, अगर इसका लो टूट जाता है तो सेल की सलाह रहेगी और इसका हाई टूट जाता है तो याद रखिए चीजें ऊपर जाएगी और ऊपर जाके ये स्विंग की भी बात करूं तो स्विंग में ट्रेलिंग STOPLOSS का काम करते हुए अगर चीजें बढ़ाएंगे तो 1889 तक ये शेयर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो उसके अलावा अगर इसे भी तोड़ता है तो फिर ऊपर के लेवल बाटा इंडिया। इसके अलावा एसीसी लिमिटेड, ये पर्टिकुलर स्टॉक्स इक्कीस सौ अड़सठ का स्टॉक्स है, यहाँ पर भी देखिए सेम तरीके का चार्ट पैटर्न बन रहा है। ओके, ऊपर की तरफ अगर तोड़ा तो ऑब्वियस सी बात है और तेजी होती हुई दिखाई देगी, जो इसे इस लेवल को निकालना बहुत जरूरी है। इसके बाद ही आपको ब्रेक, BREAKOUT में यहाँ पर इन्वेस्ट करना है या फिर ट्रेड करना है। और बात करें बाईस सौ छह, बाईस सौ छह तक का यहाँ पर टारगेट आने की पूरी उम्मीद है और इसे भी तोड़ देता है तो शायद और भी ऊपर के यहाँ पर टारगेट आ सकते हैं। तो एसीसी लिमिटेड की तरफ ध्यान देना है। अब कुछ स्टॉक्स में दो स्टॉक्स ऐसे दे रहा हूँ जो यहाँ पर आज नहीं बट यहाँ पर एक दो दिन में शायद यहाँ पर लेवल आ सकते हैं। ओके, वहां से गिरावट या वहां से तेजी हो सकती है। तो Ambuja cement, okay Ambuja cement यहाँ पर देखिए इसका लेवल बनता हुआ नजर आ रहा है ये वाला। ओके, अगर ये यहाँ से ऊपर जाता है, इस लेवल के ऊपर जाता है तो तेजी करेंगे और INTRADAY में ही 389 तक फिर जाता हुआ दिखाई देगा। बट हो सकता है कि कल की डेट में यहाँ तक जाके यहाँ से टच करके फिर नीचे आ जाए। और अगर यहाँ पर नीचे के लेवल तोड़ देता है तो याद रखिए यहाँ पर बिकवाली की फिर सलाह रहेगी और चीजें यहाँ पर नीचे आ सकती है। तो अंबुजा सीमेंट, इसके अलावा एक और स्टॉक्स सिप्ला, सिप्ला लिमिटेड में भी देखिए इसी तरीके से यहाँ पर देखिए इसने आज की डेट में नेगेटिव कैंडल दी है। अगर ये इस नीचे का ये वाला लेवल तोड़ देता है सेल, ऊपर का लेवल ये तोड़ देता है तो बाई, सिंपल यहाँ से किया तो बाई करके हम चलेंगे INTRADAY बेसिस पे, और अदरवाइज यहाँ पर शॉर्ट करके सेल करते हुए चलेंगे। तो सिंपल ये कुछ स्टॉक्स है, Syngene, ICICI Pru, GAIL, Atul, Honeywell, Bharat Forge, Indian Oil, IDFC, Bata India, ICC limited, Ambuja, Cipla, ये कुछ स्टॉक्स है, लिख के रख लीजिएगा। आजकल में ट्रेड मिल जाएगा, कुछ में कल मिल जाएगा, कुछ में यहाँ परसों मिल जाएगा, कुछ में कुछ दिनों में यहाँ पर ट्रेड मिलता हुआ नजर आएगा। कल इसी की तरह ऐसे और भी बहुत सारे स्टॉक्स लेके आएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दूसरे हमारे INVESTFOREVER को भी सब्सक्राइब लाइक कमेंट कर दीजिएगा। So thank you so much, God bless.